रमजान का इबादिती महीना चल रहा है और वहीं कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में पिछले साल 31 मार्च से बंद निजामुदीन मर्कज में नमाज पढ़ने को लेकर दिल्ली उचुन्यायाले ने लोगों की धार्मिक भावनाओं का खयाल रखते हुए दिशान निर्देश जारी किये हैं। जिसमें कहा गया है कि नजामुदीन मर्कज में रमजान के दौरान एक साथ पचास लोगों को नमाज पढ़ने की इजासत है। मिलनी चाहिए। आपको बता दे कि नजामुदीन मर्कज पिछले साल 31 मार्च से बंद है। उस वक्त यहां तबलीगी जमात के आयोजन में जुड़ी भीड से देश भर में कोरोना फैलने का मुद्दा उठा था।